Good morning everyone, welcome back to the channel. आज के वीडियो में हम 15 मार्च के करंट अफेयर को कवर करने वाले हैं और शुरू करते हैं एक शॉर्ट न्यूज़ के साथ। तो थर्ड एडिशन जो है मल्टीलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज का कंडक्ट किया गया। क्या नाम है इस एक्सरसाइज का? ला पेरोज। थोड़ा नाम से ही समझ में आ रहा होगा, फ्रेंच नेम लग रहा है ये, तो बिल्कुल सही है। फ्रेंच नेवी जो है इसके द्वारा इसे कंडक्ट किया गया है। कहाँ पर कंडक्ट किया है किया गया इंडियन ओशन रीजन में। और मल्टीलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है तो मतलब कई सारी कंट्रीज़ की नेवी ने पार्टिसिपेट किया होगा। तो of course Australian navy, French navy, Indian navy, Japanese navy और यूनाइटेड स्टेट्स नेवी, इन सभी ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। फ्रेंच नेवी के द्वारा कंडक्ट की गई, कंडक्ट कहाँ पर? इंडियन ओशन रीजन में। नाम है इसका ला पेरोज और थर्ड एडिशन इसका कंडक्ट किया गया। इंडिया भी इसका पार्ट था। क्वेश्चंस पर आते हैं। International day of mathematics is celebrated on which date? तो इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स ये 14 मार्च के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इसे पाई डे के रूप में भी हम जानते हैं। थीम 2023 में रखी गई है mathematics for everyone. March 14 जो है ये पाई की वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है। मार्च कौन सा महीना है? तीसरा है और 14 यानी कि 14 पाई की वैल्यू होती है 3.14 और साथ ही it also coincides with the birth anniversary of scientist Albert Einstein. 14 March को ही एक और दिन भी सेलिब्रेट करते हैं, ये है international day of action for rivers. ठीक है, तो 14 मार्च के दो दिन हो गए, इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स और international day of action for rivers. अच्छा, ये तो हो गया इंटरनेशनल डे मैथमेटिक्स के लिए। नेशनल मैथमेटिक्स डे ये कब होता है? तो ये भी आपको याद रखना है, 22 दिसंबर को होता है। यहाँ अब मार्च के कुछ इंपॉर्टेंट डेज दिए गए हैं। फरवरी में तो हमने पूरे फरवरी लगभग डेली एक आधा दिन छोड़ के डेली हमने रिवाइज़ किए थे, तो याद हो जाने चाहिए आपको इतने revision के बाद। अब यहाँ पर मार्च में देख लेते हैं। 1 मार्च को होता है zero discrimination zero discrimination day और वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे। 3 मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, इसकी थीम रखी गई partnership for world wild life conservation. 4 से 10 मार्च के बीच नेशनल सेफ्टी वीक सेलिब्रेट किया गया। 8 मार्च को इंटरनेशनल वुमेन्स डे होता है, इसकी theme digit digit all innovation in technology for gender equality. 10 March को होता है C I S F raising day. इस बार 10 मार्च को ये सेलिब्रेट ना करके 12 मार्च को किया गया और पहली बार दिल्ली से बाहर हैदराबाद में इसको ऑर्गेनाइज किया गया, सेलिब्रेट किया गया। 13 मार्च को no smoking day, second Wednesday of March को ये सेलिब्रेट करते हैं, इस बार था 13 मार्च को। 14 मार्च पाई डे और साथ ही international day of action for rivers. 15 March world consumer rights day के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won ICC player of the month for February 2023?
फरवरी के लिए ICC player of the month ये कौन रहे हैं? इनका नाम है हैरी ब्रुक, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। और फीमेल कैटेगरी में हम देखें तो ऑस्ट्रेलिया की Ashleigh Gardner, Ashleigh Gardner Australia की हैं, हैरी ब्रुक इंग्लैंड के प्लेयर हैं, ये दोनों रहे हैं। एशले गार्डनर को ये अवार्ड मिला है या फिर इन्हें रिकॉग्निशन जो मिला है ICC player of the month for February का, तो इन्होंने women's T twenty world cup 2023 जो साउथ अफ्रीका में हुआ उसमें जो अपनी परफॉर्मेंस दिखाई उसी के आधार पर इन्हें चुना गया है। यहाँ पर हम देख लेते हैं 2022 और 23 में, तो फेब का तो हमने अभी देखा ही, जनवरी का देखें तो शुभमन गिल थे इंडिया के और ग्रेस स्क्रिवेंस ये इंग्लैंड के प्लेयर हैं, ये दोनों रहे ICC player of the month for January. 2022 में यहाँ पर मेंशन किए गए हैं तो अगस्त में सिकंदर रज़ा जिम्बाब्वे के और ताहिला मैकग्रथ ऑस्ट्रेलिया की, ये दोनों थे ICC player of the month. September 2022 Mohammad Rizwan Pakistan के, हरमनप्रीत कौर इंडिया की। अक्टूबर 2022 विराट कोहली और निदा दर ये पाकिस्तान की हैं। नवंबर 2022 में बात करें तो जॉस बटलर इंग्लैंड के और सिद्रा अमीन पाकिस्तान की, इन्हें player of the month award दिया गया। और दिसंबर 2022 में हैरी ब्रुक इंग्लैंड और एशले गार्डनर ऑस्ट्रेलिया, तो दिसंबर में भी यही दोनों प्लेयर थे और अभी फेब में भी इन्हीं दोनों प्लेयर्स को चुना गया है। और भारत के कब कब रहे हैं तो भारत के सितंबर 2022 में हरमनप्रीत कौर थी, अक्टूबर 2022 में विराट कोहली थे और जनवरी 2023 में शुभमन गिल थे। Which country remained the world's largest arms importer for five years? पाँच साल से दुनिया में सबसे ज़्यादा आर्म्स इंपोर्ट किस कंट्री ने किए हैं? तो अगेन ये इंडिया ही है, ठीक है। ये पाँच साल कब से, पहली बात तो ये रिपोर्ट जो है कौन निकालता है, सिपरी के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है और 2018 से 22 तक का इसमें डेटा दिया गया है कि इस टाइम के बीच में इन पाँच सालों में कौन सा देश रहा है जो इम्पोर्टर और एक्सपोर्टर रहा है आर्म्स का। और इन पाँच सालों में ऐसा देखा गया है कि हालांकि भारत का आर्म्स इंपोर्ट जो है कम हो गया है, इलेवन इलेवन परसेंट अभी हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है, काफ़ी कम हो गया है, लेकिन फिर भी नंबर वन पर भारत बना हुआ है। अब कम होने के कुछ रीज़न भी बताए हैं, जैसे कि हम अभी इंडिजिनसली डेवलप करने पर ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं ना, मेक इन इंडिया पर ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो इसलिए एक कम हुआ है। सिपरी के द्वारा रिपोर्ट जारी की जाती है। सिपरी की फुल फॉर्म क्या है? स्वीडिश थिंक टैंक है ये, इसका नाम है Stockholm International Peace Research Institute. अब यहाँ पर डिटेल देख लेते हैं। According to SIPRI trend trends in international arms transfer 2022 report, तो ये रिपोर्ट का पूरा नाम है। इसमें बताया गया है कि 2018 से 22 के पीरियड में देखिए, पाँच साल के पीरियड में तो इंडिया रहा है वर्ल्ड का largest arms importer, followed by Saudi Arab and Qatar. तो इंडिया फर्स्ट पर है, second Saudi Arab, third Qatar. Bharat में सबसे ज़्यादा आर्म्स किसने एक्सपोर्ट किए हैं। तो भारत के लिए इम्पोर्टर लार्जेस्ट रहा है रशिया, पहले भी यही था, अभी भी रशिया ही है। हालांकि इसका शेयर जो है वो कम हो गया है। पहले हम 64% आर्म्स रशिया से ख़रीदते थे, अभी ये 45% हो गया है। मज़े की बात यह है फ्रांस जो है यूएसए को पीछे छोड़कर सेकंड नंबर पर आ गया है, जो इंडिया को आर्म्स इंपोर्ट करता है, मतलब इंडिया को आर्म्स सप्लाई करता है। फ्रांस का शेयर है 29% और यूएस का शेयर है 11%। तो ये हो गया भारत में जो आ, भारत के लिए आर्म्स के सप्लायर्स जो हैं सब सब सबसे बड़ा है रशिया, फिर फ्रांस, फिर यूएस। अगर हम ओवरऑल देखें वर्ल्ड के टॉप मोस्ट मिलिट्री एक्सपोर्टर कौन है, तो यूएस है ये। यूएस का शेयर बढ़ गया है, पहले ये शेयर 33% था यूएस का, अब ये बढ़ के कितना हो गया 40%। सेकंड पर है रशिया, रशिया का शेयर कम हुआ है, पहले लगभग 22% ये शेयर हुआ करता था, अभी 16% पर आ गया है। फिर फ्रांस है 11%, चाइना 5.2% और जर्मनी 4.2%। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान है एट्थ नंबर पर, ठीक है, जैसे भारत फर्स्ट है, सऊदी अरब सेकंड नंबर पर है largest largest importer of arms, तो पाकिस्तान है आठवें नंबर पर। और पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा आर्म्स का सप्लायर कौन है, तो वो चाइना है। चाइना की वजह से पाकिस्तान के पास इतने आर्म्स हैं और एट्थ नंबर पर ये है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन पर, थर्ड थर्ड दिव्य कला मेला inaugurated in which city. Third Divya Kala Mela इसको इनॉग्रेट किया गया भोपाल में, कुछ समय पहले मुंबई में भी इनॉग्रेट हुआ था ये। एमपी के गवर्नर जो हैं मंगू भाई पटेल, इन्होंने इनॉग्रेट किया थर्ड दिव्य कला मेला एट भोपाल। इसमें पूरी कंट्री से अलग अलग जगह से सामान इसमें लेकर आया गया, फेयर है, मेला है, तो इसमें गुड्स यहाँ पर शोकेस किया जाएगा, लगाया जाएगा, एग्जीबिशन की तरह होगा। Organised by ministry of social justice and empowerment. और ये जो फेयर है 31 मार्च तक इसको ये जारी रहेगा, ठीक है, सॉरी 21 मार्च 2023 तक ये जारी रहने वाला है। यहाँ पर अगेन कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं, एक बार देख लेते हैं। मांडू फेस्टिवल जो है मध्य प्रदेश का, Belum caves festival Andhra Pradesh, Lai Haraoba Manipur, Buxa bird festival West Bengal, Zo Kut Pui ये है मिजोरम का, फिर धनु जात्रा है उड़ीसा का, माधवपुर मेला Gujarat, Modhera dance festival Gujarat, chariot festival Tamil Nadu, Karavali festival Karnataka, Magh Bihu Assam, Jallikattu Madurai Tamil Nadu, Chapchar Kut Mizoram का, इनोवेशन फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश, नागोबा जात्रा तेलंगाना, सूरजकुंड क्राफ्ट मेला हरियाणा, कला घोड़ा आर्ट फेस्टिवल मुंबई और कोणार्क डार्क डांस फेस्टिवल ये उड़ीसा का है। A new initiative called Beggar Free City has been started in which city? तो ये वाला जो इनिशिएटिव है इसे नागपुर में शुरू किया गया है। जो नोटिफिकेशन है इसके लिए 144 CrPC इसको इशू किया गया है। नागपुर पुलिस इसे इम्प्लीमेंट करेगी, इन्फोर्स करेगी स्ट्रिक्टली।
और नागपुर में पब्लिक प्लेसेस पर बेगिंग अलाउ नहीं की जाएगी। ये एक तरह का जॉइंट वेंचर है नागपुर सिटी पुलिस और नागपुर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का, जिसके तहत नागपुर को बेगर फ्री सिटी बनाया जाएगा। यहाँ पर हम देख लेते हैं महाराष्ट्र से रिलेटेड कुछ चीज़ें। कैपिटल है मुंबई, सीएम है एकनाथ शिंदे, गवर्नर है रमेश बैस। महाराष्ट्र पहला स्टेट है जिसने दिव्यांग डिपार्टमेंट सेटअप किया है। महाराष्ट्र का तुंगरेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये अभी न्यूज़ में था क्योंकि इसे एग्जेम्प्ट किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ई एस जेड मैंडेट से। महाराष्ट्र का पहला electronic manufacturing cluster greenfield electronic manufacturing cluster ये पुणे में बनाया जाएगा। फिर दही हांडी महाराष्ट्र का ऑफिशियल स्पोर्ट है। एक लोन स्कीम जिसका नाम है जिवहाला, इसे लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र डिपार्टमेंट के द्वारा of prisons for the inmates who are serving sentences in various jails across Maharashtra. 100% electrification on of Konkan railway ये हो गया है। छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय का रिस्टोरेशन प्रोजेक्ट को यूनेस्कोज एशिया पैसिफिक अवार्ड दिया गया है। महाराष्ट्र ने T twenty Syed Mushtaq Ali trophy जीती। इंडिया का पहला migration monitoring system inaugurated in Mumbai. One zero eighth Indian Indian science congress Nagpur Maharashtra में हुई और वर्ल्ड का लार्जेस्ट और यूनिक दिव्यांग पार्क ये अनुभूति इंक्लूसिव पार्क बनाया जाएगा नागपुर में। Which metro became first in in country to accept e rupee for parking fee? ये है कोची मेट्रो, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ई रूपी अलग है, क्वेश्चन में ई रूपी की जगह डिजिटल रूपी या डिजिटल करेंसी होना चाहिए था, क्योंकि ये क्या है, central bank digital currency CBDC को प्रमोट करने के लिए इसको कोची मेट्रो के द्वारा दिया गया है। तो डिजिटल करेंसी अलग होता है, ई रूपी अलग है। और मुझे याद है हम लोगों ने एक, एक बार डेली करंट अफेयर में ही दोनों डिफरेंस भी दोनों के बीच समझा था। ई रूपी एक वाउचर टाइप होता है, गवर्नमेंट किसी स्कीम के लिए इसको यूज़ करती है कि किसी को वाउचर दे दिया ताकि वो व्यक्ति उसी स्कीम के तहत जो चीज़ मिलनी चाहिए उसी के लिए उसका यूज़ कर सके, किसी और चीज़ के लिए नहीं। और डिजिटल करेंसी जो है ये टाइप ऑफ करेंसी ही है, फिएट मनी है, बस ये हमें भौतिक रूप में नहीं मिलती है, ये डिजिटली ही अवेल हो, अवेलेबल होती है। लेकिन जैसे सेंट्रल बैंक नोट्स जारी करता है बिल्कुल उसी तरीके से वो जो डिजिटल करेंसी है उसको भी जारी किया जाता है। तो कोची मेट्रो पहली है जिसने सीबीडीसी को एक्सेप्ट किया है, पहली मेट्रो है इस तरह की। और ये प्रोग्राम जो है इंट्रोड्यूस किया गया है in association with IDFC First Bank partnered with Anantham online, a technology startup. अब यहाँ मेट्रो से रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। Father of metro in India कौन है ये? ई श्रीधरन है। कोलकाता मेट्रो इंडिया का पहला मेट्रो सर्विस है जिसे 1984 में इंट्रोड्यूस किया गया था और स्टार्टिंग में 3.4 किलोमीटर के लिए इसको बनाया गया था और पांच स्टेशंस थे इनिशियली इसके। इंडिया का पहला अंडर वाटर मेट्रो सर्विस ये हमें कहाँ देखने को मिला? कोलकाता मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में। मतलब इसके द्वारा ये डेवलप किया गया east west metro corridor project. दिसंबर 2023 तक ये कंप्लीट हो जाएगा। इंडिया का पहला हाइड्रोजन ट्रेन ये 2000 दिसंबर 2023 तक तैयार हो जाएगा ऑन हेरिटेज रूट्स। और करंट रेलवे मिनिस्टर हमारे हैं Ashwini Vaishnaw. Who is the title sponsor of IBA women's boxing championship? इसके महिंद्रा ऑटोमोटिव, तो ये ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया ने साइन किया है SUV manufacturer Mahindra and Mahindra limited को as as its title sponsor for this championship. दो प्लेयर्स हैं यहाँ पर, एमसी मैरीकॉम और फरहान अख्तर, इन दोनों को इसके ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया है। ठीक है, इस चैंपियनशिप के ब्रांड एम्बेसडर्स। इवेंट जो है कब होने वाला है तो 15 मार्च से 26 मार्च के बीच ये इंदिरा गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स नई दिल्ली में इसे ऑर्गेनाइज किया गया है, शेड्यूल किया गया है। आईबीए के प्रेसिडेंट कौन है? उमर क्रेमलेव हैं। इसकी स्थापना हुई थी, शुरुआत हुई थी 1946 में, हेडक्वार्टर्स है लुसाने स्विट्ज़रलैंड में। यहाँ पर स्पोर्ट्स टूर्नामेंट और स्पॉन्सर्स देख लेते हैं। आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग 2022 में टाटा, इसके टाटा के पास इसकी स्पॉन्सरशिप थी। विमेन प्रीमियर लीग की भी स्पॉन्सरशिप टाटा के पास ही है। फीफा 2022 की स्पॉन्सरशिप बायजूस के पास है। फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स की स्पॉन्सरशिप ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास थी और fifth Khelo India youth games sponsorship sports for all SFA के पास है। International conference on Buddhist heritage to begin in which city? तो ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस दिल्ली में इसको शुरू किया गया। And international conference on shared Buddhist heritage held in New Delhi on 14th March with a focus on India's civilizational connect with the Shanghai Cooperation Organization's nation. ये कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने और इसका एम है to reestablish trans cultural links and seek out commonalities between Buddhist art of Central Asia and the SCO countries. यहाँ पर दी गई हैं चार इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट काउंसिल्स। तो पहली देखते हैं कौन सी है। पहली बुद्धिस्ट काउंसिल हमें देखने को मिली 400 बीसी में राजगृह में और सप्तपानी केव केव में ये देखने को हमें मिली थी। ये जो काउंसिल हुई इसे प्रेजाइड किया महाकश्यप ने और इस समय किंग कौन थे? अजातशत्रु थे जिन्होंने ऑर्गेनाइज किया था इसे। फिर सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई 383 बीसी में वैशाली में, इसे प्रेजाइड किया सबाकामी ने और किंग इस समय कौन थे? कालाशोक थे। This council settled down the disputes on the Vinaya Pitaka and code of discipline. फिर तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल देखने को मिली 250 बीसी में एट पाटलिपुत्र।
इस समय किंग थे अशोक और प्रेसिडेंसी किसके पास थी? मोगली पुत्र तिस्स। इन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी, इसे प्रेजाइड किया था। चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल हुई 72 एडी में। कहाँ पर हुई? कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। इस समय कुषाण किंग कनिष्क थे राजा, और ये जो है वसुमित्र ने इसकी अध्यक्षता की थी और इनकी हेल्प की थी अश्वघोष ने। ठीक है, ये चारों आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन पर, who is appointed as Indian India ambassador of she changes climate. इनका नाम है श्रेया घोदावत। इनको बनाया गया India ambassador of she changes climate. Global non profit organisation ने लॉन्च किया है एक special initiative for international women's day titled embrace equity. इसका एम है to amplify the voices of women around the impacts of climate change. और साथ ही में ये कैंपेन सपोर्ट करता है the role of women in accelerating climate action, और इसी के तहत India ambassador she changes climate बनी, बनी है Shreya Ghodawat. Which team qualified for world test championship 2022-23 final? तो भारत है जिसने क्वालिफाई किया है, मतलब भारत जो है वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप में फाइनल पर पहुंच गया है। फाइनल मैच जो होगा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच होगा। अभी रिसेंटली जो fourth Border Gavaskar trophy test हुआ था अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, उसमें भारत जीता था 2-1 से, तो उसी के साथ फाइनल में पहुंचा है। ऑस्ट्रेलिया पहले से ही था। International cricket council W T C final ये होगा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच 7 से 11 जून 2023 को एट ओवल इन लंदन। ठीक है, अच्छा यहाँ पर दिए गए हैं कुछ रिसेंट एम ओ यूज़, क्वेश्चन में उनको कवर नहीं कर पाए थे हम लोग, तो यहाँ पर एक साथ इनको देख लेते हैं। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया इन्होंने साइन किया है एक audio visual co production agreement to offer film makers financial incentive amounting to up to 30% of the expenditure incurred in the respective countries. ठीक है, तो सिंपली आपको ये याद रखना है audio visual co production agreement film makers के लिए इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच ये साइन किया गया है। फिर इंडिया और यूएस ने साइन किया है एक MOU to build resilient supply chain in semiconductor sector. Punjab National Bank इसने एक एमओयू साइन किया है with the Central Warehousing Corporation. किस लिए किया है? To facilitate financing under E N W R. E से electronic N W R negotiable warehousing receipt. फिर एक memorandum of cooperation M O C sign किया गया between India and Sweden to strengthen cooperation and promote research networking between research institutions from both countries. ठीक है, तो ये वाला जो है इंडिया स्वीडन के बीच मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन है। और इसी के साथ ये लास्ट में है क्वेश्चन आप लोगों के लिए, which song won best original song at Oscar 2023? Options हैं Naatu Naatu, Applause, this is a life या फिर लिफ्ट मी अप। इसका करेक्ट आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ होता है वीडियो का अंत। Thank you so much watching. जय हिंद।